Hello guys, welcome to Forex Salary channel और इस वीक के forex market analysis में आपका स्वागत है। तो चलिए देखते हैं आने वाले हफ्ते में क्या-क्या न्यूज़ है जो आने जो forex पेयर्स पे कम जो forex पेयर्स पे इम्पैक्ट करेंगी और क्या-क्या मूवमेंट्स हम आने वाले हफ्ते में देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप मेरी वेबसाइट पर जाएं forex salary connect dot com और forex कैलेंडर के सेक्शन में आप यहाँ पर जाते हैं तो आने वाले हफ्ते में अगर हम देख रहे हैं तो जो मेजर न्यूज़ है वो आप देखेंगे कि स्पीच है, डिफरेंट जो बैंक के गवर्नर हैं उनकी स्पीच है, या फिर पहला फ्राइडे होगा महीने का तो नॉन फार्म पेरोल की स्पीच रहेगी। तो अगर आप देखें मंडे को हम यहाँ पर देख रहे हैं ओजी के जो गवर्नर है वो स्पी उसकी उनकी स्पीच है। फिर आप देख सकते हैं यूरो प्रेसिडेंट लगार्डे उसकी स्पीच है। उसके बाद फिर आप देखें कुछ बैक टू बैक न्यूज़ है जो इम्पैक्ट करेंगी। और इसके अलावा फिर देखें वेंसडे ओजी आरबीए कार्ड्स वो स्पीच है। फिर ओजी के ऊपर आरबीआई के गवर्नर की स्पीच है। उसके बाद फिर अगर चलें दोबारा से देखें पाउंड के ऊपर bank of England will speech, और फिर और फिर यूएस की फेड कुक स्पीच। तो इस तरीके से आप देखें, और ये पावल जो स्पीच है जो फेड के चेयर हैं, तो जितनी भी स्पीच होती है उस दौरान वॉलेटिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है उस पेयर्स में जब उनकी स्पीच आती है। तो इनको आप माइंड में रखिएगा जब भी आप ट्रेड करें। और फ्राइडे को जैसे मैंने बोला कि पहला फ्राइडे होता है महीने का, तो यहाँ पर नॉन फार्म पेरोल की मेन न्यूज़ है जो सभी पेयर्स को इम्पैक्ट करेगी। वॉलेटिलिटी काफ़ी रहती है। साढ़े आठ बजे आपकी न्यूज़ आएंगी और इसके इस दौरान और भी न्यूज़ आती हैं जो इम्पैक्ट करती हैं। तो सभी कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं और उसके बाद फिर अगेन स्पीच है जो इम्पैक्ट करेगी। तो केयरफुली ट्रेड कीजिए जब आप अपने ट्रेड को प्लान करें। तो अब चलते हैं अपने फोरकास्ट में। गाइस सबसे पहले अगर हम देखें यूएस डॉलर इंडेक्स को, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्केट एक रेंज में चल रही थी। तो हम यहाँ थे 18 नवंबर के आसपास, मार्केट ने इस एरिया को ब्रेक किया, रेसिस्टेंस के पास गई और दोबारा से फिर इस एरिया में। तो जितनी स्ट्रेंथ थी उतना ही वीकनेस बल्कि उससे ज़्यादा मिली है और फिर कंटिन्यूस मार्केट जा रहा है। अगर हम डाउन मूवमेंट यहाँ पर देखेंगे तो डेफिनेटली आपकी डॉलर में वीकनेस मिलेगी और बाकी पेयर्स में आप स्ट्रेंथ यहाँ पर देख सकते हैं। अब सबसे पहला पेयर गाइस हमारा यूरो यूएसडी फोर आवर के चार्ट में, ये मेरा पिछले हफ्ते का फोरकास्ट, हम यहाँ पर थे इसमें 18 नवंबर के, 18 नवंबर के आसपास मैंने आपको बोला था कि यहाँ पर सपोर्ट काफी इंपॉर्टेंट है, वेट कीजिएगा। अगर हम इसमें यहाँ से कुछ पुल बैक मिलता है तो हम बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। अगर इसको ब्रेक करती है फिर डाउन। आप देखें इस सपोर्ट में और चैनल में मार्केट ने इस सपोर्ट को ब्रेक किया, चैनल को फेक ब्रेकआउट दिया और उसके बाद कंटिन्यूसली फिर ऊपर की तरफ गई है। तो देखिए सभी चीजों को हमें यहाँ पर कंबाइन लेके चलना चाहिए, नहीं कि जस्ट सपोर्ट के बेस पे यहाँ पर आप ट्रेड करना चले। अगर आप चैनल को भी यहाँ पर कंबाइन कर रहे हैं, देखिए चैनल ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद करेक्शन और करेक्शन ऐसी कि पूरा मार्केट अपसाइड ऊपर की तरफ।
अब आने वाले हफ्ते में यूरो यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर आप देखिए हम मार्केट में ये एक हाई बनाया था और दोबारा से मार्केट डाउन गई और ये दोबारा से हम यहाँ पर एक डबल टॉप कह सकते हैं कि वो बनता हुआ नजर आ रहा है और एक सपोर्ट के आसपास आके मार्केट यहाँ से एक पुल ऊपर की तरफ दिया है। अब देखना होगा अगर हम इस लेवल को यहाँ पर रिटेन करते हैं 1.035539, डेफिनेटली आप बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं और टारगेट आपका 1.016124। अगर हम इसको ब्रेकआउट करेंगे तो अगेन फिर हम यहाँ पर एक रेंज में बनते हुए नजर आ रहे हैं और अगर हम इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं तो फिर 1.0566। तो अभी के लिए मैं आपको बताऊंगा कि यूरो यूएसडी आप बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, स्टॉप लॉस इससे नीचे लगाएं, यहाँ पर आपको कोई भी एंट्री मिले, टारगेट प्रॉफिट आपका पहला पिछली सपोर्ट अगर हम कंटिन्यूसली जाते हैं टारगेट आपका 1.061244 देख सकते हैं। अगर हम कंटिन्यूसली स्टॉप आउट होते हैं तो फिर रेंज में टारगेट आप यहाँ पर रख सकते हैं और अगर हम यहाँ से इसमें और अगर हम इसको भी ब्रेक करेंगे तो फिर डाउन की मूवमेंट देखेंगे, नहीं तो मार्केट इस रेंज के अंदर ही यहाँ पर रोटेट कर सकती है। अगला पेयर हमारा पाउंड यूएसडी, यहाँ पर आप देखें 18 नवंबर यहाँ पर थे हम और मैंने आपको बताया था अगर हम इस लेवल को यहीं पर ब्रेक करेंगे तो कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जाएंगे, नहीं तो वेट कीजिए जब तक इस सपोर्ट से ऊपर ऊपर हैं, इस चैनल के अंदर है, आप यहाँ से बाई कर सकते हैं और ऊपर की तरफ कंटिन्यू जाएंगे। अगर इस लेवल को ब्रेक कर देते तो डाउन, तो आप देखिए डाउन मार्केट नीचे गई चैनल के अंदर सपोर्ट के आसपास और यहाँ से फिर सीधा नॉर्थ, तो एक अच्छा खासा सेटअप यहाँ पर आपको पाउंड यूएसडी में मिला होगा। अब आने वाले हफ्ते में पाउंड यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो एक सॉलिड मूवमेंट हमें ऊपर की तरफ मिली, यहाँ पर मार्केट अब डाउन नीचे की मूवमेंट करती हुई नजर आ रही है। तो लेवल हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है 119 का है कि ये कहाँ तक आती है। अगर मार्केट यहीं से ऊपर जाती है आप टारगेट 1.22414 या 1.23376 देख सकते हैं, नहीं तो कंटिन्यूसली अगर नीचे जाए भी मैं 1.19 का लेवल टच करूँ और उसके बाद फिर बाई की अपॉर्चुनिटी देखूँ। अगला पेयर गाइस हमारा ओजी यूएसडी, हम यहाँ थे 18 नवंबर के आसपास, इसमें मैंने आपको बोला था यहाँ पर भी सपोर्ट हम इसको देखना चाहते थे, अगर हम इसको ब्रेक करेंगे तो फिर हम चैनल की तरफ या यहाँ पर सपोर्ट में देख सकते हैं। आप देखिए मार्केट सीधा यहाँ पर गई, इस लाइन को भी यहाँ पर ब्रेक नहीं किया, कहाँ पर ब्रेकआउट मिला आपको इस लग, इस जगह पर और सीधा फिर कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ। तो कुछ सॉलिड सेटअप नहीं मिला, जो भी मिला पर यूरो यूएसडी में नहीं, ओजी में नहीं, पर जीबीपी यूएसडी में आपको अच्छा सेटअप यहाँ पर मिला होगा जो बेस पे आप देख रहे होंगे। तो सभी पेयर्स में आपको एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी तो नहीं मिलती है, पर जो एनालिसिस आप यहाँ पर देख सकते हैं, सपोर्ट को यहाँ पर हमने ब्रेक किया पर उसके बाद दोबारा से मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ गई है।
अब आने वाले हफ्ते में ओजी यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो गेन यूरो यूएसडी की तरह यहाँ पर भी हम डबल टॉप बनाते हुए नजर आ रहे हैं। जो सपोर्ट है हमारे लेवल है वो point sixty six five hundred के आसपास है, तो वेट करना होगा क्या मार्केट कंटिन्यूसली यहाँ पर जाती है, कोई बाय की अपॉर्चुनिटी मिले। अगेन इस टॉप लेवल पर हम देख सकते हैं, ब्रेक करें इस लेवल को तो 700 तक का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। नहीं तो क्या ये रेंज बनेगी जैसे यूरो यूएसडी में बताया, अगर कंटिन्यूसली ब्रेक कर देता है तो टारगेट यहाँ तक देख सकते हैं और फिर यहाँ से फिर आप इसमें बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। इस लेवल को भी ब्रेक करें तो हमारा नीचे की जो सपोर्ट है वो point sixty four one thirty two के आसपास है। अगला पेयर गाइस हमारा एनजेडी यूएसडी, यहाँ पर भी आप देखें हम डबल टॉप बना चुके थे। क्या बोला था मैंने आपको, स्टॉप लॉस ऊपर लगाइए, एंट्री आपको कहीं पर भी मिले इस एरिया में, टारगेट प्रॉफिट यहाँ तक देख सकते हैं और कंटिन्यूसली अगर जाएंगे तो फिर नीचे की तरफ देख सकते हैं। आप देखिए सीधा यहाँ से मार्केट ने एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर दी आपको, टारगेट प्रॉफिट यहाँ पर रखा होगा तो उसके बाद आपको एक अच्छा अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिली और सपोर्ट को होल्ड किया और दोबारा से फिर कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर की तरफ गई है। अब आने वाले हफ्ते में एनजेडी यूएसडी में क्या देख सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए एक रेजिस्टेंस को हम यहाँ पर ब्रेक कर चुके हैं और दोबारा से मार्केट में इस लेवल में आ चुके हैं। 62 तक का लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, मार्केट इस लेवल से ऊपर ऊपर है, डेफिनेटली बाय की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। चैनल में ब्रेकआउट मिले तो कंटिन्यूसली हम 64,000 तक का टारगेट इसमें देख सकते हैं। इस लेवल को ब्रेक करेगी तो फिर आप 61,000 तक नीचे की तरफ शॉर्ट अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अगला फिर गाइस हमारा यूएसडी कैड, हम यहाँ पर थे 17 18 नवंबर के आसपास। यहाँ पर मैंने आपको बताया था अगर हमको रिट्रेसमेंट मिले इस चैनल के आसपास तो बेटर अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, नहीं तो मार्केट यहीं से कंटिन्यूसली जा सकती है। टारगेट प्रॉफिट आपको यहाँ पर बताया था, उस लेवल तक जस्ट टच किया और उसके बाद दोबारा से फिर नीचे की तरफ डाउन मूवमेंट दी है। अब आने वाले हफ्ते में यूएसडी कैड में आप क्या देख सकते हैं, तो आप यहाँ पर देखिए एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें मिल रही थी, ऊपर की तरफ मार्केट गई थी, अब दोबारा से करेक्शन करके मार्केट नीचे की तरफ आ गई है और ये पुल ऊपर की तरफ बना है। यहाँ पर मैं कहूँगा आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी मिले आप बाय की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। स्टॉप लॉस इस लेवल से नीचे लगाएं जो आपका 132,968 के आसपास हो सकता है और आप टारगेट प्रॉफिट अपना पहला जो प्रीवियस सपोर्ट है या फिर 135,432 के आसपास इसमें देख सकते हैं। तो यूएसडी में आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अगर हम इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक कर देते हैं डाउन, अगेन सपोर्ट हमारी यहाँ पर है 132.40, अगर हम इस लेवल को भी ब्रेक करेंगे तो 130,193 के आसपास। तो एक अच्छा खासा सेटअप मिल सकता है। अगर यहाँ पर कोई भी वीकनेस मिले आपको बाय की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। रिस्क जितना कम लगाएं रिवॉर्ड बेटर रहेगा। अगर सेटअप सक्सेसफुल रहा तो आपको अच्छा ट्रेड यहाँ पर मिल सकता है।
अगला फिर गाइस हमारा यूएसडी जेपीवाई, यहाँ पर भी आप देखें 18 नवंबर मैंने आपको कहा था कोई भी रिट्रेसमेंट मिले बाई कीजिएगा, टारगेट प्रॉफिट यहाँ तक देख सकते हैं, और या फिर हम इसी रेंज में यहाँ पर इसमें देखें, अगर कुछ बेटर अपॉर्चुनिटी नीचे की तरफ मिले स्टॉप लॉस नीचे लगाएँ और टारगेट प्रॉफिट यहाँ पर आप फिर इसमें देखेंगे। देखिए मार्केट सीधा कंटिन्यूसली ऊपर गई और उसके बाद इस लेवल को टेस्ट किया और डाउन मार्केट अगेन डाउन मार्केट और फिर हम अगेन रेंज में आ चुके हैं। अब अगले हफ्ते यूएसडी जेपीवाई में हम अब अगले हफ्ते यूएसडी जेपीवाई में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर देखिए हम एक रेंज में यहाँ पर बनते हुए नजर आ रहे हैं। इसी रेंज के अंदर मार्केट यहाँ पर रोटेट कर रही है। अब देखना होगा ये आपका रिट्रेसमेंट है कितना लेवल तक जाता है, 141 तक का, और उसके बाद फिर आपको शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिले या इस लेवल को ब्रेकआउट करे तो फिर हम 41, 45 तक देख सकते हैं। तो अगर आपको अभी रेंज में ट्रेड करना है आप रेंज के अंदर टारगेट देख सकते हैं। अभी अगर आप बाय की अपॉर्चुनिटी मिलती है आपको स्टॉप लॉस नीचे लगाएं, टारगेट में कहूँगा 140 रखिए, कंटिन्यूसली जाता है यहाँ पर आउट हो जाइए, ब्रेक करे इसको भी तो ऊपर की तरफ जाके देखेंगे, नहीं तो यहाँ पर आप शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखें और अगेन डाउन मूवमेंट यूएसडी जेपीवाई। तो जैसा मार्केट बिहेव करे उसके बाद आपका उसकी तरह से रिप्लाई या रिएक्शन होना चाहिए। अगला फिर गाइस हमारा जीबीपी जेपीवाई, यहाँ पर आपको बोला था कंटिन्यूसली आप बाय की तरफ इसमें अपॉर्चुनिटी देखिए, टारगेट प्रॉफिट पहला चैनल के अंदर या फिर अल्टीमेटली सेकंड यहाँ तक देख सकते हैं 168 कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर की तरफ गई है। इवन आप चैनल को एक्सटेंड करें तो पूरा चैनल को यहाँ पर फॉलो किया है। अब आने वाले हफ्ते में जीबीपी जेपीवाई में हम क्या देख सकते हैं, तो हमारी जो सपोर्ट है वो आप देख सकते हैं 166 420 के आसपास है। इस लेवल से जब तक ऊपर है आप बाई के लिए देख सकते हैं, बाई अपॉर्चुनिटी आप यहाँ पर देखिए टारगेट 166 8969 या चैनल के अंदर ही आप देख सकते हैं 170 तक के आसपास। अगर हम कंटिन्यूसली ऊपर जाएं तो 172 तक का भी लेवल टच कर सकते हैं। इस लेवल को ब्रेक करता है तो डाउन मोमेंट 166.05 यहाँ तक का टारगेट आप इसमें देखेंगे। अगला फिर गाइस हमारा ओजी जापानीज येन, यहाँ पर आप देखिए मार्केट पूरी तरीके से स्क्वीज कर रही है, कुछ ज़्यादा मूवमेंट हमें मिल नहीं रही है, तो कुछ खास रिएक्शन मैं नहीं कहूँगा कि आप इसमें कुछ अपॉर्चुनिटी मिल रही है। जिग जैग एक ही जगह पे ऐसे पेयर को आप अवॉइड करें जो मार्केट यहाँ पर कुछ कर नहीं रही है। तो आने वाले हफ्ते में अगर ओजी जापानीज येन में आप देखना चाहें तो मैं यही कहूँगा कि अभी मार्केट में कुछ ज़्यादा मूवमेंट नहीं है, जब तक कुछ ब्रेकआउट लेवल ना बने, कोई डायरेक्शन बने, तभी आप इसमें ट्रेड के लिए अपॉर्चुनिटी देखें लॉन्ग टर्म में। पर हाँ, अपॉर्चुनिटी सूनर और लेटर आने वाली है, सूनर और लेटर इसमें ब्रेकआउट होगा, जिस लेवल से हो उस हिसाब से फिर आप इसमें बाई या सेल कर सकते हैं।
अगला पेयर गाइस हमारा यूएसडी स्विस फ्रैंक। यहाँ पर आप देखें 18 नवंबर यहाँ पर बोला था कंटिन्यूसली मार्केट एक अच्छा खासा मूव दिया है। अगर हम कंटिन्यूसली ऊपर जाएं, ब्रेकआउट करें तो ऊपर की तरफ जा सकते हैं, पर चैनल को इसने रिस्पेक्ट किया। आप देखें चैनल के अंदर रेंज में गई और दोबारा से फिर सेम सपोर्ट एरिया में हम यहाँ पर आ चुके हैं। तो आने वाले हफ्ते में यूएसडी स्विस तो आने वाले हफ्ते में यूएसडी स्विस फ्रैंक में हम क्या देख सकते हैं, तो अभी हम यहाँ पर एक तो अभी हम यहाँ पर एक सपोर्ट एरिया में यहाँ पर आ चुके हैं। अभी कुछ खास मूवमेंट नहीं मिल रही है, रिट्रेसमेंट मिल रही है। अभी कहाँ तक जाती है, इस लेवल को ब्रेकआउट मिले या फिर नीचे की तरफ डायरेक्शन हमें मिले। तो यूएसडी स्विस फ्रैंक अभी कुछ खास यहाँ पर रिएक्शन है नहीं है। अगर, अगर आपकी ये सपोर्ट ब्रेकआउट होती है नीचे की तरफ तो डाउन मूवमेंट आप देखिए nine twenty two, nine twenty six zero, nine twenty six nine या एट एटी फाइव तक का टारगेट आप देख सकते हैं। अगर हम कंटिन्यूसली ऊपर जाते भी हैं तो ninety eight to six three. तो अभी के लिए मैं बोलूँगा जैसे मार्केट बिहेव करे उस हिसाब से आप इसमें बाई या सेल कर सकते हैं। Euro GBP, euro GBP guys पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देखें तो हम थे 18 नवंबर में। मैंने आपको बोला था अगर कोई भी रिट्रेसमेंट मिले ऊपर की तरफ, यहाँ पर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखिए गाइस, टारगेट प्रॉफिट यहाँ पर अल्टीमेटली नीचे देखिएगा, ब्रेकआउट यहाँ पर मिला था, कंटिन्यू किया, रिटेस्ट किया कहाँ प्रीवियस लेवल पे। इससे बेटर अपॉर्चुनिटी आपके लिए नहीं हो सकती यूरो जीबीपी में। यहाँ पर शॉर्ट करें, स्टॉप लॉस ऊपर लगाएं, टारगेट प्रॉफिट देखिए तो जो मैंने आपको बताया था रेसिस्टेंस। सो आपका हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी बन रहा था, ब्रेकआउट पिछले हफ्ते हो चुका था जैसा आप रिटेस्ट लेवल पर यहाँ पर आपको बोल रहे थे। मैंने थोड़ा आपको ऊपर बोला था अगर ये जाता वहां पर, वहां पर नहीं गया, नेक लाइन पर आया और सीधा क्लियर कट नीचे की तरफ डायरेक्शन। तो ये इजी सेटअप होते हैं जो आप हंट करना चाहेंगे। अब आने वाले हफ्ते में यूरो जीबीपी में हम क्या देख सकते हैं, तो यहाँ पर हम एक अब सॉलिड सपोर्ट एरिया में आ चुके हैं। हम देखना होगा क्या मार्केट इस लेवल को होल्ड करती है, इस रेंज में रहती है, ब्रेकआउट डाउन में मिलता है तो eighty four A seven forty seven nine की हमारी नीचे की सपोर्ट है। अगर हम ऊपर की तरफ जाएंगे तो 87 तक का टारगेट आप इसमें देख सकते हैं। अभी एक्सपेक्ट करें कि यहाँ पर रेंज बने, ऑर्डर बने और उसके बाद फिर आपको कोई डायरेक्शन या मूवमेंट मिले। अगला फिर गाइस हमारा गोल्ड, यहाँ पर आप देखें तो मैंने आपको बोला था अगर हम यहाँ पर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटीज में देख सकते हैं तो आपके लिए अच्छा होगा। यहाँ पर ये डाउन मूवमेंट दी थी, कुछ भी आपको रिट्रेसमेंट मिले स्टॉप लॉस ऊपर लगाएं, टारगेट प्रॉफिट इस एरिया में देख सकते थे। तो आप देखिए मार्केट ने इस लेवल को यहाँ पर एग्जैक्टली इसी लेवल पे टच किया और उसके बाद से दोबारा मार्केट ऊपर की तरफ गई। तो अगर आपने यहाँ पर कहीं पर भी आपको शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिली होगी इस लेवल पर, तो आप अगर इसमें शॉर्ट किया होगा तो आप इसमें प्रॉफिट में रहे होंगे।
और उसके बाद मैंने बोला था अगर हम इस लेवल पर जहाँ पर आए, यहाँ पर आप इसमें बाय की अपॉर्चुनिटी देखें, अगर इस लेवल को ब्रेक नहीं करता है तो आप टारगेट प्रॉफिट पहला यहाँ पर या सेकंड अल्टीमेटली ऊपर की तरफ देख सकते हैं। तो देखिए मार्केट फिर उसके बाद से रिवर्स करना शुरू किया है। अब आने वाले हफ्ते में गोल्ड में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ पर मैं कहूँगा कि हम एक सपोर्ट लेवल पर आ चुके हैं। यहाँ पर आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है इस लेवल के आसपास, स्टॉप लॉस नीचे लगाइए, इस ब्लू लाइन पर आप रख सकते हैं 1725, अगर टारगेट, टारगेट आप रखें 1783 तक का तो आपको 1.5 या वन टू इस टू वन अच्छा टारगेट मिल सकता है। डिपेंड करता है आपकी एंट्री कहाँ पर हो। अगर आपको इस लेवल में कहीं पर भी एंट्री मिले आप डेफिनेटली इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अगर हम इस लेवल को स्टॉप आउट होते हैं फिर हम नीचे का टारगेट देखेंगे 1710 के आसपास। सिल्वर गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देखें हम सॉलिड सपोर्ट एरिया में थे। यहाँ पर मैंने बोला था कोई भी रिट्रेसमेंट मिलती है शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी आप देखेंगे और टारगेट प्रॉफिट नीचे की तरफ देख सकते हैं। तो अभी हमें देखना होगा, ऑब्जर्व करना होगा क्या मार्केट कहाँ तक जाए। अभी मार्केट सीधा अप रन ऊपर की तरफ दिया है, हमें कोई शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी नहीं मिली है। यहाँ पर भी आप देखिए सीधा सेलर में इतना डोमिनेशन नहीं है जितना बायर इसको ऊपर लेके जा रहे हैं। अब आने वाले हफ्ते में सिल्वर में हम क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप कहें कि एक फ्लैग पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। आप इसमें बाइक की अपॉर्चुनिटी देखना चाहेंगे, टारगेट प्रॉफिट 22476 के आसपास देख सकते हैं। अगर मार्केट कंटिन्यूसली डाउन जाती है यहाँ पर भी आप बाइक की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, स्टॉप लॉस नीचे लगाएँ। और तो अगर स्टॉप लॉस आउट भी होते हैं कोई बात नहीं, आपको रिस्क मैनेज करना होता है और उसके बाद ही अगर आपका रिस्क टू रिवॉर्ड बेटर है तो आप विन कर सकते हैं। इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं तो नीचे 18.980 तक का टारगेट आप देखेंगे। अगला पेयर गाइस हमारा ऑयल, यहाँ पर आप देखें हम थे 18 और अगला पेयर गाइस हमारा अगला पेयर गाइस हमारा ऑयल, यहाँ पर हम थे 18 19 नवंबर के आसपास। डाउन मूवमेंट्स आप हो चुकी थी, मैंने कहा था आप यहाँ पर रिट्रेसमेंट आपको मिलेगी। शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर देखिएगा, अगर इस लेवल को ब्रेकआउट ऊपर करके जाए तो टारगेट ऊपर देखेंगे, नहीं तो डाउन मूवमेंट देखिए टारगेट प्रॉफिट यहाँ पर मिलेगा। और देखिए सीधा वहीं पर दोबारा से मार्केट आ गई है, आ गई है। अब आने वाले हफ्ते में ऑयल में हम क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो आप देखिए यहाँ पर अब एक रेंज और इस लेवल को ये ब्रेक नहीं करती हुई आ रही है और हम इसी लेवल में अब फंस चुके हैं। तो अगर हम यहाँ पर इस सपोर्ट को ब्रेक कर देते हैं डाउन मूवमेंट में तो फिर 66.58 तक का टारगेट आप नीचे की तरफ देखेंगे, नहीं तो अभी आप रेंज के अंदर इसमें ट्रेड करना चाहें तो कर सकते हैं। जब तक जब तक हम इस लेवल को ब्रेक नहीं करेंगे तब तक अभी मैं इसमें ऊपर की तरफ बाय की अपॉर्चुनिटी नहीं देखूंगा।
अगला फिर गाइस हमारा बिटकॉइन, यहाँ पर आप देखें हम स्क्वीज करते हुए जा रहे थे। मैंने कहा था यहाँ पर आपको कोई भी ब्रेकआउट मिलेगा गाइस तो आप बाई या सेल की अपॉर्चुनिटी देखिएगा, और वो सूनर और लेटर आने वाला था। जैसे कि आप देखिए एक सॉलिड रेड कैंडल रिटेस्ट किया और डाउन मूवमेंट नीचे की तरफ जो सपोर्ट थी वहां पर मार्केट पूरी तरीके से, और उसके दोबारा से फिर अब रिवर्सल आना शुरू हुआ है। तो बिटकॉइन में आप देख सकते हैं हम पूरी तरीके से एक रेंज में यहाँ पर चल रहे हैं, कुछ ज़्यादा मूवमेंट है नहीं है। अब इसी लेवल पर आ चुके हैं। अगर हम लेवल को ब्रेक करते हैं इस लेवल को, तभी हम 18 या 19,000 तक का टारगेट इसमें देखेंगे, नहीं तो रेंज के अंदर ही आप अपनी इसमें अगर ट्रेड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ब्रेकआउट नीचे की तरफ मिले, इस 15 लेवल को ब्रेक करें तो फिर थर्टी थ्री, थर्टीन, थर्टीन का टारगेट फिर आप इसमें ऑब्जर्व करेंगे। तो मैं कहूँगा वेट कीजिए गाइज, अगर यहाँ पर बाई की अपॉर्चुनिटी मिलती है इस लेवल पर कहीं पर भी तो फिर आप इसमें बाई कर सकते हैं। लेवल को ब्रेक करता है तो 18 19 तक का टारगेट आप इसमें ऑब्जर्व कर सकते हैं। अगला पेयर गाइस हमारा इथीरियम, यहाँ पर भी आप देखिए हम एक रेंज में चल रहे थे और एक चैनल के अंदर मूवमेंट कर रहे थे। तो मैंने आपको कहा था जब तक ये नीचे तक जाए बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। यहाँ पर अगर चैनल में ब्रेकआउट मिलता है कहीं पर भी हो सकता है, तभी आप इसमें देखिए यहाँ पर सपोर्ट के आसपास आया और देखिए फिर अपर मूवमेंट आपको मिली। अब आने वाले हफ्ते में इथीरियम में क्या देख सकते हैं, तो कंटिन्यूसली एक रेंज में इस लेवल को हम ब्रेक नहीं कर पा रहे हैं, बड़े टारगेट कुछ मिल नहीं रहे हैं। तो अभी जब तक कुछ मेजर न्यूज ना आए, एनएफपी में कुछ हो सकता है। देखिए ब्रेकआउट मिले यहाँ से तो डेफिनेटली 1700 तक का टारगेट फिर ऊपर की तरफ जाएंगे और फिर डायरेक्शन ऊपर की तरफ मिलेगी। नहीं तो अभी आप, मैं कहूंगा आप इसमें रेंज की तरफ ही देखें, इस लेवल को ब्रेक करते हैं तो 800 तक का टारगेट फिर आप नीचे की तरफ देखेंगे। तो इथेरियम में अभी कुछ खास मूवमेंट नहीं है, हम सब रेसिस्टेंस लेवल पे आ चुके हैं। अब यहाँ पर ऑब्जर्व कीजिए क्या ये डाउन मूवमेंट जाती है तो टारगेट प्रॉफिट नीचे की तरफ देखिए, ब्रेकआउट मिलता है तो ऊपर की तरफ हम कंटिन्यूसली बाई देख सकते हैं। अगला फिर गाइस हमारा यूएस थर्टी, यहाँ पर आप देखिए पिछले हफ्ते का फोरकास्ट हम इस लेवल पे 17 नवंबर के आसपास मैंने कहा तो कोई भी बाई की अपॉर्चुनिटी मिले इस लेवल पे बाई कीजिएगा, टारगेट प्रॉफिट यहाँ पर पहला रखिए या अल्टीमेटली हम 34 तक का टारगेट देखेंगे। अब देखिए ज़्यादा मूवमेंट नहीं मिली, फिर भी मार्केट कंटिन्यूसली इस चैनल को भी ब्रेक किया और कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर की तरफ ही यहाँ पर गई है। अब आने वाले हफ्ते में यूएस थर्टी में हम क्या देख सकते हैं, तो हम यहाँ पर एक रेसिस्टेंस लेवल में आ चुके हैं और मार्केट स्लोली ऊपर की तरफ मूव कर रही है। जब तक हम thirty three, thirty three double six तक का इससे ऊपर ऊपर है, आप बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। मार्केट यहाँ पर आए, यहाँ से फिर आपको वही बाई की अपॉर्चुनिटी मिले और थर्टी फाइव फोर सेवन तक टू तक का टारगेट देख सकते हैं। यहाँ से अगर शॉर्ट मिले, सॉलिड स्पार्क मिले डाउन की तरफ, टारगेट प्रॉफिट आपका पहला डबल थ्री ट्रिपल सिक्स होना चाहिए और हम इसको भी ब्रेक करें तो फिर नीचे थर्टी टू तक का टारगेट इसमें आप देख सकते हैं।
अगला फिर गाइस हमारा यूएस हंड्रेड, यहाँ पर आप देखें तो मैंने आपको बोला था कि हम एक सॉलिड सपोर्ट एरिया में आ चुके हैं। ये सपोर्ट एरिया इंपॉर्टेंट है 18 नवंबर के आसपास। कोई भी बाय की अपॉर्चुनिटी मिलिएगा, स्टॉप लॉस नीचे रखिए इससे, टारगेट प्रॉफिट आप देखिए यहाँ तक बताए थे, और अगर हम कंटिन्यूसली ऊपर जाएँ तो वहाँ तक का देखते हैं। आप देखिए मार्केट सीधा यहाँ से ऊपर गई और इसी लेवल में अगर आपने बाय भी किया होगा तो भी आप यहाँ पर इसमें अभी प्रॉफिट में चल रहे होंगे। अब आने वाले हफ्ते में यूएस हंड्रेड में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर एक शार्प मूवमेंट हमें अच्छी सी मिली है और रिट्रेस करते हुए मार्केट में नीचे आ रहे हैं। वेट कीजिए इस लेवल से जब तक हम सपोर्ट से ऊपर ऊपर आए 11,501, आप बाय की अपॉर्चुनिटी इसमें देख सकते हैं, वो इस एरिया में कहीं पर भी हो, टारगेट प्रॉफिट 12086। अगर हम इस लेवल को ब्रेक करेंगे तो फिर इलेवन थाउजेंड, 11,000 तक का टारगेट नीचे की तरफ देख सकते हैं। नहीं तो अगर हम ब्रेकआउट यहाँ पर मिलता है कंटिन्यूसली ऊपर जाते हैं तो 12,750 तक का टारगेट आप इसमें ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो गाइज ये मेरे हफ्ते का फोरकास्ट, मैं जैसे ट्रैवल कर रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ कि फिर भी आपके लिए फोरकास्ट बनाता रहूँ, आपको वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, आप ट्रेड अपने प्लान कर सके इन एडवांस, और जो भी सेटअप मिले, बेस्ट सेटअप मिले आप उसको ट्रेड करें। आपको सभी पेयर्स ट्रेड करने की जरूरत नहीं है। आपके माइंड में ये एक लॉन्ग टर्म व्यू होना चाहिए कि मार्केट किस दिशा में जा सकती है, वो मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ। उसके बेस पे फिर आप अपने सेटअप से इसको एनालाइज करके ट्रेड ले सकते हैं। अगर आपको इससे कुछ हेल्प मिलती है please like the video, share कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि मुझे भी इससे हेल्प मिलती रहे और मैं भी आपके लिए कंटिन्यूसली वीडियो बनाता रहूँ, भले ही मैं ट्रैवल कर रहा हूँ। अभी के लिए धन्यवाद, thank you, take care and good bye.